Bihar की राजधानी पटना में दुर्गा पूजा समारोह की तैयारियां जोरों पर हैं। अलग अलग पूजा समितियां अपने अपने पंडालों को वक्त पर पूरा करने की कोशिशों में जुटी हैं। शहर में 1932 से हर साल ये उत्सव मनाते आ रहे हैं। जानी मानी खाजपुरा मंदिर कमेटी इस बार अपने पंडाल का डिजाइन ओडिशा के एक मंदिर की तर्ज पर तैयार कर रही है।
Bihar की राजधानी पटना में दुर्गा पूजा समारोह की तैयारियां जोरों पर हैं। अलग अलग पूजा समितियां अपने अपने पंडालों को वक्त पर पूरा करने की कोशिश में जुटी हैं। शहर में 1932 से हर साल ये उत्सव मनाती आ रही जानी मानी खाजपुरा मंदिर कमेटी इस बार अपने पंडाल का डिजाइन उड़ीसा के एक मंदिर की तर्ज पर तैयार कर रही है।
इस बार दुर्गा पूजा हमारे कमेटियों ने मिलकर सोचा कि कोई अच्छा सा देखा जाए तो हम लोगों ने उड़ीसा का प्रहरी तितली मंदिर को चुना गया और उसी का रूप दिया जा रहा है।
कहाँ के मूर्तिकार हैं पंडाल बनाने वाले
मूर्तिकार हमारा पटना का ही है, लोकल दानापुर के रहने वाले हैं।
और जो पंडाल बनाने वाले हैं वो कहाँ
पंडाल बनाने वाले कलकत्ता के चंदन नगर से हैं।
कितना खर्च आता है?
ये इस बार हम लोग का लगभग सब चीज़ में खर्च में टोटल आंका गया है तो 25 लाख रुपया लगभग खर्च गिरेगा।
कारीगरों का कहना है कि भव्य रूप से सजाए जा रहे इस पंडाल को बनाने में इको फ्रेंडली मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है। उनके मुताबिक पंडाल में प्राचीन भारतीय महाकाव्यों से जुड़ी कहानियों की झलक भी देखने को मिलेगी।
ये बीस दिन से हो रहा है यहाँ काम।
किन किन चीज़ों से जो मूर्ति है उसको बनाते हैं?
वो मिट्टी है, पुआल है, बाँस है, काटी है, सुतरी है, ये सबसे बनाते हैं।
जो कलर का इस्तेमाल करते हैं वो क्या पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने वाला है या फिर
नहीं नहीं, पर्यावरण को कोई नुकसान नहीं है इस कलर से। जी।
और कब तक ये मूर्ति पूरी तरह से बनकर तैयार हो जाएगा?
और टोटल कंप्लीट सिर्फ छठी को रात में हो जाएगा यहाँ कंप्लीट।
ये थीम का है जो कि माने कि खजपुरा जो रामायण और महाभारत का जो है उनको सम्मिलित जो करके ये पंडाल का जो भव्य बन रहा है खजपुरा शिव मंदिर के प्रांगण में है।
पटना का डाक बंगला चौराहा पंडाल भी काफी मशहूर है। इस बार यहाँ का पंडाल भी एक भारतीय मंदिर की रेप्लिका के रूप में बनाया जा रहा है।
तिरुपति बालाजी का तर्ज पर बनाया गया है, तिरुपति बालाजी के तर्ज पे आंध्र प्रदेश पे। और ये फैब्रिक का जो इसमें यूज हुआ, फाइबर का यूज हुआ है पूरे पंडाल में। आप देख रहे हो करीब डेढ़ से दो सौ मूर्ति लगा हुआ है इस पंडाल में। इसे बारीक डेकोरेटर काथी मेदिनीपुर वेस्ट बंगाल के कारीगर ने बनाया है।
कितना की लागत आया होगा?
लागत कैसा होता है क्या ना कि जो भी हम लोग का एस्टीमेट होता है वो पूरा जब कंप्लीट हो जाती है पूजा उसके बाद हम लोग एस्टीमेट लेते हैं। जैसे लास्ट ईयर हम लोग का चालीस से पचास लाख खर्चा था, तो उसी के अकॉर्डिंगली खर्चा हो सकता है इस बार।
इस पंडाल को डिजाइन करने वाले कारीगर पश्चिम बंगाल से आए हैं। उनका कहना है कि इस पंडाल के आर्ट वर्क का ज्यादातर हिस्सा उन्होंने अपने गांव में ही बनाया और वे बस इसे आखिरी रूप देने के लिए यहां लाते हैं। दुर्गा पूजा उत्सव 9 अक्टूबर को शुरू होगा। ये षष्ठी यानी नवरात्रि उत्सव का छठा दिन होगा। इसका समापन नवरात्रि के नौवें दिन होगा। दुर्गा प्रतिमाओं का विसर्जन विजयदशमी के दिन होगा।